अमेठी जिले की तिलोई तहसील ख्षेत्र के मोहन गंज कोतवाली अंतरगत राम सिंग का पुर्वा मजवे मिरजागर गाउं के रहने वाले रामनरेश सिंग के तीन पुत्र हैं जिनका नाम राम कुमार सिंग उर्फ रजवल सिंग, त्रिभुवन सिंग और अनिल कुमार सि ये तीनों कोई सामान्य व्यक्ति नहीं है इन तीनों की एक से बढ़कर एक क्रिमिनल हिस्ट्री मौजूद है तीन के तीनों भाई मोहन गंज कोतवाली के हिस्ट्री शीट भी है आपको बता देंकी त्रिभुवन सिंग पुत्र रामनरेश सिंग निवासी राम सिंग का तुसरा अनिल कुमार सिंग पुत्र रामनरेश सिंग निवासी पुरे राम सिंग मजरे मिरजागर थाना मोहन गंज जनपद अमेथी का ये भी हिस्ट्री सीट है इसके खिलाफ भी अमेथी और सुल्तानपुर जनपद में विभिंग अमभीर अपराधों में कुल सत्रह इनका तीसरा भाई राम कुमार सिंग और फ्रजवल पुत्र रामनरेश सिंग निवासी राम सिंग का पुर्वा मजरे मिरजागर थाना मोहन गंज जनपद अमेथी का हिस्ट्री सीट है इसके उपर लूट, गुंडा अधिनियम, गैंग्स्टर, अन्डी पी एस और एस सी एस्टी एक्ट सहित तमाम गंभीर धाराओं में अमेथी जनपद सहित पढोसी जनपद राइबरेली और बाराबनकी में कुल 31 मुकद में दर्ज है इन लोगों के घर कभी अमेथी जनपद के विभिन थानों से तो कभी पढोसी जनपद राइबरेली बाराबनकी और सुल्तानपूर के थानों से पुलिस छापा डालने के लिए पहुँचती थी जब पुलिस को गाव के अंदर अपराधियों के घर पहुँचना होता है तो वह गाव के बाहर ही गाड़ी खड़ी कर देती है ऐसे में गाव के बाहर जहीर का घर बना हुआ है और अक्सर पुलिस वहीं पर गाड़ी खड़ी कर पैदल ही इन लोगों की तलाश में इनके घर तक पहुंचती थी ऐसे में इन लोगों को यह महसूस हुआ कि जहीर हम लोगों की मुक्बिली कर रहा है और वही पुलिस को सूचित करता है जिस से पुलिस आती है और उन्हीं के घर अपनी गाड़ी खड़ी कर हम लोगों के घर दबिश देती है इसी बात से नाराज होकर रामकुमार उर्फ रज्वल सिंग अपने भांजे और नसीराबाद जनपद रायबरेली निवासी एक साथी को साथ में लेकर देर रात जहीर के घर पहुँचे और घर का दर्वाजा तोड़कर अंदर जाने का प्रयास किया तब ही जहीर के पास मौझूद लाइसेंसी बंदूख से जहीर ने फायर कर दिया जिसके चलते इन में से एक अपराधी को गोली लगी तब तक बदमाशों ने जहीर की बंदूख छीन कर उसी की बच से जहीर पर कई बारवार किया जहीर एवम उनके घर वालों तथा इन तीनों बदमाशों के मध्य मारपीट शुरू हो गई और इतने में ही गाव के लोग जैसे ही आये मौके से तीनों बदमाश भाग निकले बताया जा रहा है इस मारपीट में कुल चार लोग गंभीर रूप से घायल हुए हैं सूचना मिलते ही मौके पर मोहन गंज कोत्वाली के प्रभारी इंस्पेक्ट धीरेंद्र यादव अपने दलबल के साथ पहुँच गए मौके पर पहुँची पुलिस ने सभी घायलों को इलाज के लिए सामुदाइक स्वास्थ केंद तिलोई भिजवाया जहां पर दो लोगों की गंभीर स्थिती को देखते हुए ततकाल डॉक्टर में लखनौ स्थित हाय सेंटर रैफ अकर दिया शेश लोगों का इलाज चल रहा है जैसे ही पूरे घटनाकरम की सूचना पुलिस अधीक्षक अमेठी डॉक्टर इलामारंजी को लगी ततकाल इस पी महोदे घटनास्थल पर पहुँचे और उन्होंने परिजनों से बातचीत कर पूरी जानकारी हासिल की इसके बाद मौके पर मौजूद कोतवाली के प्रभारी निरीक्षक इंस्पेक्ट धिरेंद्र कुमार यादव और पुलिसक शित्रादिकारी अजय कुमार को यथावश्यक दिशा निर्देश दिये हालांकि दोनों पक्षों से पुलिस में तहरीर दी गई है तहरीर के आधार पर पुलिस मुकद्मा पंजी कृत करते हुए जाच और विधी कार्यवाही में जुटी हुई है आज रात्री में धाना मोहन गंज के ग्राम सिंग का प्रवा में दो पच्चों को भी इस फाइरिंग वो मार्पीट की सुचना पुलिस को प्राप्त होई थी पुलिस द्वारा ततकाल मौक पर पहुंच कर गायलों को इलाज के लिए बेजा गया इस गटना में कुल तीन लोग गायल हुए है दोनों पच्चों द्वारा तहरीत दी गई है अभी उपंजिकत किया गया है और अग्रिम बैदाने कारवाई की जा रही है